किैं साथ्यों नमाशकार मैं आपको आज एक मक्का की खेत में इस साल का पहला वीडियो है मेरा मक्का खो Subscribe मैं लेकर की आया हूं और मेरे साथ किसान है और आपको पहले सबसे पहले में खेती आपको मक्का को दिखाना चाहता हूं अभी थर्ड यूरिया भी डाल रहे हैं और बहुत बड़िया सांदर ग्रोट है मक्का का और पत्तों में किसी प्रकार का देख रहे हो आप कोई बीमारी किसी प्रकार का कुछ दिख नहीं रहे हैं और बहुत सांदर तरीके से आप मक्का को देख रहे हैं इतना ज पुरा एकड़ 15 सेंट एकड़ में है और आपके हाथ में यह क्या चीज़ है और अरगनेटियर अल्टो ग्रो जेविक खाद तो इसको आप पहली बार डाले पहली बार दाले हो यह इसाल डाले हो तो आपको कैसा लग रहा है इसको डालने के बाद बहुत अच्छा लग रहा ह आपको क्या चीज़ ज्यादा आपको अच्छा पसंदा है क्या अच्छा लगा मतलब 22 पेकेट मुका लगाए थे यह केकर में डाले हूं यह दोनों मिला के इसका मुका बहुत अच्छा है उधर का थोड़ा डिफ्रेंस है यानि आपको 22 पेकेट अलग दिख रहा है और यह अलग यही है साथियों आर्गेटी अल्टो गुरू का कमाल आपको यह देखने को मिल रहा है तो आप थोड़ा बताएंगे कि कैसे कैसे आप डाले शुरू में कैसे डाले शुरू में इस चोटा वाला बटल एक बटल और इस बड़ा वाला का सुलाड़कन को मिक्स कर दिए यूरी अकशाथ डाल दीए और उसके बात शेंडेश रस सेकन्ट डोज ज सकेंड जूसे डाल यह डालें दो बार वह दाल यह ना कि दौट दीक्समें तो आप बताओ कि ए- जो मक्का सब्सक्ता हमई है अभी शुरुआद है आना सुरू हुआ है बहुत ही अच्छा और किसान का खेना यह है कि उनका 22 पेकट मक् demokratर और यह अककर मक् का मymmलग है उनका कह пойना है तो आप जो खिसान झान विवला के बाराह समय में दो यह करते हो इसको डालना चाही है अगे बढ़ना चाहिए इसको डालने से मिट्टी भुरबुरा होगा कम पानी में फसल होगा और जो मका का जो जड़ है जड़ मैं आपको दिखाना चाहता हूं यह दिखिए जड़ है यह जड़ को यह इस प्रकार से जाता है मतलब यह जो है एक दम बड़ा-बड़ा मोटा- मिर्टी को पकड़ के रखता है मिर्टी को बहुत सप्टिंग लेता है और यह थोड़ा-बहुत हवा में गिरता नहीं है तो आप किसानों को क्या कहना चाहते हैं जो नहीं डाले है और जाएंगी फिर समझाएंगी उन लोग को भी डालना नहीं आप वीडियो के माधियम से बता दीजिए आपका मैसेज उनको चला जाएगा बोली क्या कहना चाहते हैं उसको डालना बलेंगे उसको डालने चाहिए डालने से फाइदा है और धीरे-धीरे यूरे-डी-ए-पी को कम करके जैविक खाद में आना है क्योंकि यूरे-डी-ए-पी से किसानों का खर्चा बढ़ता है और जो कमाई होता है फिरो इसेट शाओकर को दे देना पड़ता है तो आपको यह अरगनेट आल्टों को रखे बारे में किसने बताया आप ही तो बताया साथियो मैं हूं सीके विश्वास और मुझे बहुत अच्छा लगता है जब मैं किसान को देता हूँ और साथियों आप जो देख रहे हैं और यह वीडियो को आपको भी बहुत बहुत धन्यवाद आर आपके आसपास में जितने भी किसान हैं जो खेती बाड़ी करते हैं कोई भी फसल लगाते हैं धान मक्का गेहूं कुछ भी फसल लगाते हैं हरी सबजी टमाटर आलू प्याज जो कुछ भी लगाते हैं तो उन सब को अरगेनेटी अल्टोगरों के बारे में जरूर बताईएगा और हिंदुस्तान को एक जैविक खाद वाला रास्ट गोशित कर बनाने के लिए हम प्रयास रथ हैं आप भी हमारे साथ जूड़ सकते हैं हमारे मिशन के साथ जूड़ कर स्वास्त भारत समरीद भारत मिशन में आप भी भागिदरी कर सकते हैं थैंक यू जैहिन जैल्टोस